हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी भी बहुत अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, कई बार pregnancy के दौरान सही पोजीशन क्या होती है सोने की, इस बारे में जानने की काफ़ी ज़्यादा जिज्ञासा हर प्रेग्नेंट महिलाओं को होती है, जैसा कि मेरे पास कमेंट आते हैं। कई सारे कमेंट्स ऐसे भी आते हैं कि क्या गलत पोजीशन में सोने के कारण या फिर कौन सा सही पोजीशन होता है, प्रेग्नेंट महिला अगर कोई गलती कर लेती है सोने में तो क्या उनका बेबी जो है आने वाला उसमें जान नहीं बचती है। यानी कई बार आपने सुना होगा कि बर्थ के बाद बेबी जो है वो पेट में ही मरा हुआ पैदा हुआ है। तो क्या इससे रिलेट करता है, यानी pregnancy का पोजीशन कैसा होना चाहिए सोने का स्पेशली, ताकि बच्चे को जितना भी न्यूट्रिशन मिल सके, नरिश हो सके बच्चा, और साथ ही साथ ऑक्सीजन, ब्लड सप्लाई बहुत ही अच्छे से हो, उसका हेल्थ अच्छा रहे और ख़ास करके सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये कि वो सुरक्षित रहे। तो दोस्तों देखिए, pregnancy के दौरान महीने दर महीने जैसे जैसे आपकी pregnancy की आगे की मंथ की डेवलपमेंट होती चली जाती है, वैसे वैसे pregnancy में सोने का पोजीशन भी सही होना चाहिए। Because अगर आप गलत पोजीशन से सोती हैं तो बच्चा पेट में दब सकता है, सफोकेटेड फील कर सकता है, उसको ब्लड और ऑक्सीजन की सप्लाई रुक सकती है, जिसकी वजह से उसको नुकसान पहुंच सकता है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि जब आप प्रेग्नेंट होती हैं उस समय आपका यूट्रस आपको इतना ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं देता है, यानी पेट ना ही बड़ा होता है, ना ही दिखता है, ना ही आपको सोने के समय कोई दिक्कत महसूस होती है। तो अगर आप pregnancy के पहले ट्राइमेस्टर में हैं, पहला, दूसरा, तीसरा महीना है आपका, तो आपको कभी भी पेट के बल नहीं सोना है, क्योंकि इस समय डिस्कम्फर्ट तो नहीं होता है आपको पेट के बल सोने में, बट इससे इंटरनल लेवल पे प्रॉब्लम हो सकता है मे बी। इसके लिए आपको पेट के बल नहीं सोना चाहिए pregnancy के किसी भी महीने में। स्टार्टिंग के फेज़ में चूंकि आपकी pregnancy कई बार कंफर्म करने में आप वन टू मंथ्स लेट भी हो जाती हैं, तो ऐसे सिचुएशन में जैसे ही पीरियड्स मिस होता है, आपने चेक किया और कंफर्म हो गया pregnancy है, तो फिर सोने के पोजीशन पे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि ध्यान देना चाहिए स्टार्टिंग से ही, ताकि आगे जाके वो किसी भी कॉम्प्लिकेशन को क्रिएट ना करे। इसके अलावा फ्रेंड्स, बहुत सारी महिलाओं को लगता है कि pregnancy में सोने का तरीका क्या होना चाहिए जो कि सही हो। pregnancy के दौरान रात को कई बार कई महिलाओं को नींद नहीं आती है। ऐसे सिचुएशन में चूंकि ये हार्मोन्स के ग्रोथ की वजह से होता है, अगर ऐसी कोई परेशानी आपके साथ है कि आपको नींद ठीक से नहीं आती है, बहुत ज़्यादा एंजाइटी की प्रॉब्लम होती है, सोचती ज़्यादा हैं, तो आपको रात को गुनगुने पानी से नहाना चाहिए और फिर सोना चाहिए, जिससे कि नींद प्रॉपर आप ले सकेंगी।
तो फ्रेंड्स।
आपकी बॉडी को एक प्रॉपर रेस्ट की ज़रूरत होती है। नाइट का नींद एट आवर्स का कंप्लीट होना चाहिए प्रेग्नेंट महिलाओं का, जिससे कि उनका फिजिकल स्ट्रेस डाउन होता है और शारीरिक रूप से वो स्वस्थ रहती हैं। pregnancy के दौरान जो भारी भरकम कॉम्प्लिकेशन फेस करना पड़ता है वो बच जाती हैं इस सिचुएशन से। इसके अलावा फ्रेंड्स, आप केसर वाले दूध को पीना स्टार्ट करिए या फिर हल्दी एक चुटकी डाल करके एक ग्लास दूध गुनगुने दूध में पीना चालू कर सकती हैं। तीन से चार केसर के धागे होने चाहिए, उससे ज़्यादा एक दिन में नहीं होना चाहिए। ये भी आपको नींद अच्छे से दिलाने में हेल्प करेगा क्योंकि इसमें कुछ ऐसे तत्व होते हैं जिससे महिलाओं को नींद अच्छे से आ जाता है। इसके अलावा फ्रेंड्स, दूसरी बात का ध्यान रखना है कि रात को बहुत लेट नाइट तक जगे नहीं रहना है। आपको अच्छा रूटीन मेंटेन करना है, नौ दस बजे आपको सो जाना चाहिए आराम से, ताकि अर्ली मॉर्निंग आप फ्रेश रहें और टाइम पे, समय पे उठ सकें और थोड़ी बहुत एक्सरसाइजेस कर सकें। जैसे कि आपको शाम को या तो टहलना चाहिए या फिर अर्ली मॉर्निंग में टहलने ज़रूर जाना चाहिए। जो फ्रेश एयर होता है वो ऑक्सीजन काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है आपके लिए, आपके बच्चे के लिए। इस वजह से आपको मॉर्निंग वॉक या फिर इवनिंग वॉक ज़रूर करना चाहिए। स्पेशली बात करें सोने की पोजीशन को लेकर के, तो सही पोजीशन होती है करवट ले करके सोना। अब ये राइट या लेफ्ट आप दोनों साइड ही ले सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि एक ही करवट लेकर के सोया जाए, इससे भी बॉडी में पेन हो सकता है। इसीलिए आप राइट या लेफ्ट करवट करवट अल्टरनेट बेसिस पे ले सकते हैं। देखिए, लेफ्ट करवट सोने को ज़्यादा बेस्ट माना जाता है बिकॉज ऐसे सोने की वजह से बच्चे को अच्छे से ऑक्सीजन और ब्लड की सप्लाई होती है। बट ऐसा नहीं है कि आप अपने बॉडी को स्ट्रेस में डाल लें, एनी टाइम आप लेफ्ट करवट ही लेकर के सोए। आप बीच बीच में अपने बॉडी को रेस्ट देने के लिए फ्लैट भी सो सकती हैं, यानी कि पीठ के बल भी सो सकती हैं, आप राइट साइड भी सो सकती हैं, लेकिन अधिक टाइम तक आपको पीठ के बल नहीं सोना है। इससे कुछ प्रॉब्लम्स इंक्रीज हो जाती हैं बॉडी के अंदर, जैसे कि आपको हो सकता है सांस लेने में दिक्कत हो, सीने में जलन की प्रॉब्लम हो सकती है आपके कमर पे, क्योंकि आप फ्लैट सो रही हैं कमर के बल, तो बच्चे का जितना भार होगा वो बैक बोन पे आता है, जिसको हम स्पाइनल कॉर्ड कहते हैं, तो उसमें कमर के पास काफ़ी ज़्यादा दर्द होने लगता है महिलाओं को। तो ये छोटी-छोटी बातों का सोने के समय आप ज़रूर ध्यान दे सकती हैं। आप चाहें तो पिलो का सहारा लीजिए ताकि बॉडी पेन थोड़ा सा कम हो जाए, क्योंकि बढ़ता हुआ पेट आपको सोने में ज़रूर परेशान करता है। सो फ्रेंड्स, यही कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स हैं जो कि Sleeping Position में आपको ज़रूर ध्यान देना चाहिए ड्यूरिंग pregnancy. और फ्रेंड्स, और उम्मीद करती हूँ इस वीडियो से आपके सारे डाउट और कंफ्यूजन दूर हो गए होंगे। ऐसी ही वीडियोस को देखने के लिए आप चैनल पे बने रहिए। अगर आप पहली बार चैनल पे आए तो मेक श्योर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो पसंद आई है तो ज़्यादा से ज़्यादा इसे लाइक करें और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। आप मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज पे भी फॉलो कर सकती हैं। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक नई टॉपिक के साथ। अपना पूरा ध्यान रखें। टेक केयर दोस्तों। Thanks for watching.